हो गया। स्टे होने के बाद डे एट आएगा। डे एट में आपको सुबह सुबह उठना पड़ेगा, सॉरी जल्दी सुबह सुबह उठो, तीन बजे करीब उठ जाओ, चार बजे करीब उठ जाओ। तो फोर फोर्टी फाइव में अभिषेक होता है लॉर्ड kedarnath जी का, उसके आप दर्शन करो, है ना। फिर उसके बाद दर्शन करने के बाद बहुत लोग ऐसे होते हैं जो kedarnath जी के टेम्पल करते हैं, उसके बाद भैरवनाथ जी के टेम्पल टेम्पल के दर्शन नहीं करते हैं। गुड इवनिंग फ्रेंड्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, welcome to my new video. केम छो मतलब मजा में फुल पावरफुल एंजॉय में फुल पावरफुल एंजॉय में सब खुश मंगल होने चाहिए। बाकी आज मैंने सोचा कि सैटरडे संडे को मैं itinerary डिलीवर करूं, है ना, ब्लॉग ना बना के, डेली ब्लॉग ना बना के itinerary डेस्टिनेशन की itinerary बनाऊं। तो जो आज की मेरी itinerary है, आज सैटरडे, तो आज की मेरी I T है छोटा chardham के ऊपर है, ठीक है ना, ये छोटा chardham के ऊपर है। बाकी उसके बारे में आपको मैं थोड़ा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। जो छोटे chardham है ये इम्पोर्टेंट हिंदू पिलग्रिमेज साइट्स है फॉर हिंदूज़ के लिए। एक सर्किट है, चार टेम्पल का एक सर्किट है जो uttarakhand में है, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में है, और ये गढ़वाल रीजन में आता है, और ये गढ़वाल हिमालय में हिमालयाज़ में सिचुएटेड है। तो सबसे पहले जो चार chardham का पहला साइट है वो यमुनोत्री है, फिर उसके बाद जो सेकंड है वो गंगोत्री है, थर्ड है वो kedarnath है, और जो फोर्थ है वो badrinath टेम्पल है, ठीक है ना। ये जो टेम्पल है ये डेडिकेटेड है, kedarnath टेम्पल है वो लॉर्ड शिवाय को डेडिकेटेड है, और badrinath टेम्पल लॉर्ड विष्णु को डेडिकेटेड है। जो गंगोत्री टेम्पल है वो गॉडेस गंगा जी को डेडिकेटेड है, और जो यमुना है, यमुनोत्री है वो गॉडेस यमुनोत्री यमुना जी को डेडिकेटेड है, ठीक है ना। तो इसकी एवोल्यूशन हाइट बताता हूँ मैं। Yamuna Yamunotri it is situated at an altitude of three thousand two hundred ninety three meters, ठीक है ना। जो उसकी क्लोजिंग टाइम होती है, जब हैवी स्नोफॉल्स हो जाता है तो ये बंद हो जाता है। जो उसका क्लोजिंग टाइम है दो हज़ार बाईस का, वो ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर को क्लोजिंग टाइम है यमुनोत्री जी का। और जो गंगोत्री जी है वो It is situated at an altitude of three thousand four hundred fifteen meters. इसकी जो क्लोजिंग टाइम है वो है आपका पच्चीस अक्टूबर को, ठीक है ना। जो Kedarnath is it is situated at an altitude of three thousand five hundred eighty three meters. और जो kedarnath टेम्पल है ये ऐसा ट्वेल्व ज्योतिर्लिंग का ऐसा ज्योतिर्लिंग है जो हिमालय में सिचुएटेड है और ये रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है kedarnath टेम्पल, ठीक है। लास्ट में आते हैं Badrinath ji. Badrinath Badrinath temple it is situated at an altitude of three thousand three hundred meters और ये सबसे लेट क्लोजिंग टाइम है इनकी नवंबर ट्वेंटी को नवंबर ट्वेंटी को ये क्लोज हो जाता है, ठीक है ना। तो जो जब हैवी स्नोफॉल्स हो जाता है, समझ गए, जब हैवी स्नोफॉल्स होता है तो टेम्पल को शिफ्ट कर देते हैं, पूरा टेम्पल को शिफ्ट नहीं, जो डोलीज होती हैं, आप समझोगे जो डोली होती है भगवान की, उसे नीचे मतलब कहीं जहाँ बर्फ़बारी नहीं होती है, जैसे जो भी यात्री है ठंड के विंटर के टाइम पे जो दर्शन करना चाहता है वो दर्शन कर सके। तो विंटर में यमुना मंदिर को शिफ्ट कर दिया जाता है। कारसली विलेज है इन उत्तरकाशी, कारसली विलेज में, और गंगोरो गंगोत्री जी को शिफ्ट कर दिया जाता है मुखबा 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 विलेज में। और kedarnath जो टेम्पल है उन्हें शिफ्ट कर कर दिया जाता है ओमकारेश्वर टेम्पल इन ऊखीमठ। ऊखीमठ एक जगह है uttarakhand में, रुद्रप्रयाग में, वहाँ kedarnath जी को जो kedarnath जी की डोली है वो वहाँ शिफ्ट कर दी जाती है। जो बद्रीनाथ टेम्पल है, बद्रीनाथ को वासुदेव टेम्पल में शिफ्ट कर दिया जाता है इन जोशीमठ। जोशीमठ में नरसिंह भगवान का टेम्पल भी है, तो आगे पता चलेगा। अब जो itinerary बनी है वो eleven nights and twelve day की itinerary बनी हुई है। उसमें आपको पता चलेगा कि आप कैसे ट्रैवल करें, है ना। तो ये जो itinerary बनी हुई है ये दिल्ली टू दिल्ली से शुरू होगी। तो जो फर्स्ट डे है, डे फर्स्ट में आप दिल्ली टू हरिद्वार आओगे, फाइव आवर की जर्नी होगी, पाँच घंटे की जर्नी है Delhi to Haridwar. Two eighteen kilometres है दिल्ली टू हरिद्वार का। तो आपको बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा पहले हरिद्वार में, आपको अगर chardham यात्रा करना है, क्योंकि दो हज़ार तेरह में आपने आपदा देखी ली थी, कितनी भयंकर आपदा आई थी, तो उसका लोगों का रजिस्ट्रेशन इस कारण बहुत इम्पोर्टेंट है। और आप जब यात्रा करने जाते हैं तो ये बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन ज़रूर करवाएं। तो आप हरिद्वार पहुँचे, हरिद्वार में आप होटल में चेक इन होंगे, फिर आप जो भी रेस्ट वेस्ट करो, लोकल मार्केट साइट सीन। फिर साढ़े छः बजे गंगा आरती होती है, काफ़ी सुंदर आरती होती है बैंक ऑफ रिवर गंगा, माँ रिवर गंगा के किनारे आरती होती है, उसे आप क्या बोलते हैं उसके दर्शन करो। उसके बाद होटल आके अपना डिनर करके और ओवरनाइट स्लीप हो जाएगा डे वन। फिर डे टू में आप ड्राइव करोगे हरिद्वार टू बारकोट, ठीक है ना। हरिद्वार टू बारकोट ये है साढ़े छः घंटे का ड्राइव है, छः साढ़े छः घंटे का रास्ता है, टू थर्टी एट किलोमीटर है हरिद्वार टू बारकोट विलेज जगह है बारकोट, वहाँ तक आपको साढ़े छः घंटे लगेंगे। फिर आपको जो साइट सीन हो किप्टिन फॉल है, रास्ते में किप्टिन फॉल होता है, वाटरफॉल आता है, आपको साइट सीन होगा, वहाँ आप अपना इंजॉयमेंट करिए। फिर डे थर्ड डे थर्ड में आप बारकोट टू यमो यमुनोत्री, ठीक है ना, यमुनोत्री जी आप जाएंगे। और जो आपका ट्रैक स्टार्ट है, छः किलोमीटर का ट्रैक है, वो जान की चट्टी से शुरू होगा। पहला जो आपका साइट है छोटे chardham का, आपका वो जर्नी बिगेन होगी। आपको वहाँ हॉर्सेस मिल सक मिलेंगे, पालकी मिलेगी। और अगर आप फिट हो, ठीक है ना, अगर आप फिट हो तो आप घोड़ा हॉर्सेस मत लो ना पालकी लो, आप अपना पैदल यात्रा करो छः किलोमीटर की। काफ़ी ब्यूटीफुल वैली है, सोर्स ऑफ यमुना रिवर है, है ना। तो आप आराम से पैदल पैदल जाइए, अपना दर्शन करिए रिवर। अगर आप में ताकत है तो आप यमुना जी में अपने स्नान करके, होली डिप करके आप क्या बोलते हैं दर्शन करिए। फिर वापस आपको डे थर्ड में ही वापस बारकोट आ जाना है, ठीक है ना। बारकोट में आपका ओवरनाइट स्टे होगा, ठीक है ना। तो ये डे थर्ड ख़त्म हो गया है, ठीक है ना। डे फोर की बात है, transfer from Barkot to Uttarkashi. आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा, ड्राइव करके जाओगे आप। उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट है, काफ़ी सुंदर डिस्ट्रिक्ट है, काफ़ी सारे ट्रैक हैं यहाँ। अगर आपको ट्रैक की वीडियोस चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो जो बारकोट टू उत्तरकाशी जाओगे बयासी किलोमीटर है और थ्री घंटे का टाइम लगेगा आपको बारकोट टू उत्तरकाशी जाने में। तो वन आप वहाँ अगर उत्तरकाशी पहुँचे, उत्तरकाशी में आप होटल में चेक इन हुए, चेक इन हुए रेस्ट करने के बाद आप लोकल मार्केट विजिट कर सकते हैं। वहाँ पर काफ़ी सारे साइट्स हैं, हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स हैं, टेम्पल्स हैं और काफ़ी सारे आश्रम्स हैं। और एक रिनोल्ड टेम्पल है, विश्वनाथ टेम्पल है, आप जाके वहाँ दर्शन करिए भगवान विश्वनाथ जी के। फिर उसके बाद come back to hotel, dinner करो और ओवरनाइट स्लीप करो, मज़े मारो सो। फिर उसके बाद डे फाइव आ गया। डे फाइव में आप उत्तरकाशी से गंगोत्री, उत्तरकाशी से आप गंगोत्री जाओगे, गंगोत्री माँ गंगा का, और गंगोत्री जाके आप होली डिप करिए भागीरथी में, बैंक ऑफ भागीरथी जो गंगा बनती है देवप्रयाग में, अलकनंदा और भागीरथी जब मिलती है तब जाके गंगा बनती है। बट जो गौमुख से निकलती भागीरथी वो असली गंगा है, तो गौमुख भी आप ट्रैक कर सकते हो, काफ़ी अच्छा है। और बाकी फिर गंगोत्री में आपने दर्शन वर्शन किए तो कम बैक टू उत्तरकाशी, ठीक है ना। उत्तरकाशी आके आप ट्रांसफ़र होंगे होटल में, ओवरनाइट आपका डिनर होगा, ओवरनाइट स्टे, ठीक है ना। फिर उसके बाद डे सिक्स, डे सिक्स में transfer from Uttarkashi to Guptkashi, सही है। गुप्तकाशी एक जगह है, तो गुप्तकाशी आपका ट्रांसफ़र होगा, साढ़े सात घंटे का काफ़ी हेक्टिक ड्राइव है, ज़्यादा भी लग सकता है, कैसा ट्रैफिक है वो सब ट्रैफिक के ऊपर है, पर साढ़े सात घंटे का टाइम लगता है। और आपका दो सौ सत्रह किलोमीटर है, पर रोड काफ़ी ख़तरनाक है, काफ़ी मैजिकल व्यू है, काफ़ी अच्छे वैलीज आएंगे बीच में आपको देखने के लिए, काफ़ी नदियाँ मिलेंगी, रिवर्स मिलेंगे, उसके किनारे किनारे आप जाओगे। और आप ओवरनाइट स्टे होगा आपका गुप्तकाशी में, और, और लोकल साइट सीन कर सकते हो आप गुप्तकाशी में। फिर डे सेवन, डे सेवन में आप drive from Guptkashi to Sonprayag, तीस किलोमीटर है, डेढ़ घंटे का सफ़र है। आप वहाँ चेक इन करोगे होटल में, फटाफट सुबह सुबह आपको निकल जाना है गुप्तकाशी से, समझ गए, सुबह सुबह निकल जाना है और जल्दी जाके सोनप्रयाग में आपको नेक्स्ट डे चेक इन करना है, सॉरी डेढ़ घंटे का सफ़र है। गाड़ी सारे आपके जो भी एक छोटा बैग रख लेना और सर जो बड़े बैग हैं वो गाड़ी में छोड़ देना, जो भी आपका हल्का फुल्का सामान है वो लेके, तौलिया वौलिया लेके, अपना जो भी होता है <laughs> सिस्टम वो लेके, और रेनकोट लेना मत भूलना, ये kedarnath का ट्रैक है। तो सोनप्रयाग आप पहुंचते हो, आपकी पार्किंग हो जाएगी वहाँ। पार्किंग होने के बाद आप लोकल टैक्सी से आप गौरीकुंड जाओगे। गौरीकुंड में आप हॉट स्प्रिंग वाटर में आप स्नान करिए बढ़िया करके, माँ गौरी जी के दर्शन करिए। दर्शन करने के बाद आप ब्रेकफास्ट करिए। ब्रेकफास्ट करने के बाद आप बिगिन कर दिए ट्रैक। आपको पालकी मिल जाएगी, हॉर्सेस मिल जाएंगे, बट अगर आप फिट हो अगेन तो आप ट्रैक करके जाओ, काफ़ी मज़ा आएगा आपको। मैं भी गया हूँ तो ट्रैक करके जाइए, घोड़े वोड़े को परेशान मत करिए आप, मतलब एक जानवर को, बेजबान जानवर को परेशान करके दर्शन करने जाओगे तो ये ठीक नहीं है। बाकी आपकी हेल्थ के ऊपर बात है, अगर आप बुजुर्ग हो, आप अगर ओल्ड पीपल हो तब जाके लो, अगर यंग हो, जान है तो एक महीने पहले से आप एक्सरसाइज वगैरह करना शुरू कर दो अगर आपको chardham यात्रा में ट्रैवल करना है तो। आप सोनप्रयाग से चलोगे गौरीकुंड, गौरीकुंड से kedarnath पहुंचोगे, वो आपके ऊपर है। फिर वहाँ आप चेक इन होगा आपका होटल में, गवर्नमेंट लॉजेज है और कैंप है गवर्नमेंट। और सुबह सुबह आप उठिए अपना, ठीक है ना। ये हो गया डे सेवन, ओवरनाइट स्टे हो जाएगा आपका, ठीक है। डे सेवन में चलो जी डे एट में आ गए, सेवन कंप्लीट हो गया, आपने ओवरनाइट स्टे कर दिया वहाँ पर। फिर kedarnath वैली में ओवरनाइट स्टे हो गया। स्टे होने के बाद डे एट आएगा। डे एट में आपको सुबह सुबह उठना पड़ेगा, सॉरी जल्दी सुबह सुबह उठो, तीन बजे करीब उठ जाओ, चार बजे करीब उठ जाओ। तो फोर फोर्टी फाइव में अभिषेक होता है लॉर्ड kedarnath जी का, उसके आप दर्शन करो, है ना। फिर उसके बाद दर्शन करने के बाद बहुत लोग ऐसे होते हैं जो kedarnath जी के टेम्पल करते हैं, उसके बाद भैरवनाथ जी के टेम्पल टेम्पल के दर्शन नहीं करते हैं। तो अगर आप kedarnath जा रहे हो, kedarnath टेम्पल जी जा रहे हो, उसके बाद अगर भैरवनाथ जी के आप दर्शन नहीं करते तो आपकी वो दर्शन सक्सेस नहीं होता। तो एक किलोमीटर का ट्रैक है, आप जाके वहाँ भैरवनाथ जी के दर्शन करो। डे एट में आप कम बैक हो जाओगे Sonprayag, transfer from hotel Rudraprayag पहुंचोगे आप। रुद्रप्रयाग में आपका चेक इन होगा, ठीक है ना। ओवरनाइट स्टे हो गया आपका कहाँ, रुद्रप्रयाग में आप दर्शन करके आ गए। सुबह सुबह आपने उठे, सुबह सुबह आप डाउन कम बैक हो गए सोनप्रयाग, सोनप्रयाग टू आप रुद्रप्रयाग जाओगे, बढ़िया ओवरनाइट स्टे करोगे वहाँ। फिर डे नाइन आ गए। डे नाइन में आप रुद्रप्रयाग टू badrinath वाया जोशीमठ, ये आपका फाइव आवर की जर्नी है, वन फिफ्टी फोर किलोमीटर है आपका रुद्रप्रयाग टू badrinath जोशीमठ, और ठीक है ना, वाया जोशीमठ होते हुए जाओगे आप तो काफ़ी सुंदर है। जोशीमठ जी के भी दर्शन कर सकते हो। जोशीमठ में नरसिंह भगवान का टेम्पल है, वहाँ आप दर्शन करिए। दर्शन करने के बाद निकलिए बाय बाय बद्रीनाथ सुबह सुबह। फिर आप डे टेन हो गया। डे टेन में आप बद्रीनाथ जी के सुबह सुबह जल्दी उठ के आप हॉट स्प्रिंग वाटर है वहाँ पर, हॉट स्प्रिंग वाटर में आप स्नान करिए और उसके बाद अपना दर्शन करिए बद्रीनाथ जी के। दर्शन करने के बाद आप लोकल साइट सीइंग कर सकते हो, बद्रीनाथ वैलीज आप देख सकते हो, घूम सकते हो। फिर उसके बाद माणा विलेज जा सकते हो। Mana village is beautiful, last village of India है माणा विलेज। फिर वाशव वैष्णव गुफा, गणेश गुफा, माता मूर्ति टेम्पल और भीम पुल आप दर्शन कर सकते हो माणा विलेज में जाके, और वहाँ के लोकल कुजीन आप टेस्ट टेस्ट कर सकते हो। वहाँ के उन उलन क्लॉथ्स आप ले सकते हो माणा जाके। फिर उसके बाद आप वहाँ से निकलोगे बद्रीनाथ से आप जोशीमठ, जोशीमठ टू रुद्रप्रयाग, बीच में आएगा कर्णप्रयाग। कर्णप्रयाग में भागीरथी और पिंडार नदी का संगम होता है, आप उसके दर्शन करिए और लोकल साइट सीइंग शॉपिंग करिए। काफ़ी ब्यूटीफुल है कर्णप्रयाग। पंच प्रयाग है, जैसे कर्णप्रयाग है, रुद्रप्रयाग है, ऐसे पंच प्रयाग है। अगर आपको उसकी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। कर्णप्रयाग में शॉपिंग वॉपिंग करा और, और कर्णप्रयाग में होटल में ओवरनाइट स्टे, डिनर करके ओवरनाइट स्टे कर सकते हो आप। फिर day eleven, day day eleven में drive from Rudraprayag to Rishikesh, ठीक है ना। तो देवप्रयाग टू ना रुद्रप्रयाग टू ऋषिकेश एक सौ तैंतालीस किलोमीटर है, साढ़े चार घंटे की ड्राइव है, ठीक है ना। आप आराम से ऋषिकेश आइए, होटल में चेक इन करिए, चेक इन करके आप बढ़िया से वहाँ अपना रेस्ट मारिए, फिर निकलिए, रेस्ट कर लिया। रेस्ट करने के बाद आप राम झूला, लक्ष्मण झूला, मैनी बीटल आश्रम है वहाँ, काफ़ी फेमस आश्रम है जहाँ से योग शुरू हुआ। ऋषिकेश को योगा कैपिटल भी कहते हैं। आप काफ़ी फॉरेनर्स मिल सकते हैं, आप उनसे बात कर सकते हो, है ना। अगर वो इच्छा नहीं तो जबरदस्ती नहीं कर सकते, ठीक है। तो उसके बाद इंजॉय ऋषिकेश में राम झूला, लक्ष्मण झूला और काफ़ी मैनी आश्रम है। फिर साढ़े छः बजे त्रिवेणी घाट में काफ़ी फेमस गंगा आरती होती है, उसके आप दर्शन कर सकते हो। फिर come back to hotel, dinner and overnight stay in Rishikesh, माँ गंगा के किनारे। फिर उसके बाद डे ट्वेल्व, यहाँ आपका यात्रा समाप्त होती है। chardham यात्रा इस कंक्लूड्स, सही है। यहाँ से आप वापस दिल्ली जाओगे, जहाँ से आपको वाइवा प्लेन जाना है, वाइवा रेलवे जाना है, आपको वहाँ छोड़ दिया जाएगा और ये आपके लिए एक बहुत अच्छी सी मेमोरी बन जाएगी। और जब आप यात्रा करते हुए कौन कौन सी जगह विजिट कर सकते हैं, on the way of Yamunotri आप सप्तऋषि कुंड, सूर्य कुंड, देव शिव देवशिला, बारकोट, हनुमान चट्टी, जब आप ऑन the way होंगे यमुनोत्री के। जब ऑन the way होंगे आप गंगोत्री के तो आप भागीरथ शिला, Vishwanath temple और Harsil valley. Harsil valley is beautiful valley in Uttarkashi district, Uttarkashi district में। और on the way of Kedarnath, Kalimath, Guptkashi, Ardhanarishvara temple, Sonprayag, Gaurikund के आप दर्शन कर सकते हो। और आप on the way Badrinath, Chopta, Mandal village, Joshimath, Tadkund और माणा विलेज, गणेश गुफा, विश्व गुफा और भीमपुल के आप दर्शन कर सकते हो। और यह यहाँ समाप्त होती है हमारी itinerary. और ज़रूर आप यात्रा करिए और जैसी भी आपको ये वीडियो लगी तो like and subscribe and share ज़रूर करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ। खुश रहो, खुशियाँ बांटते रहो, स्माइल करते रहो, एंजॉय करते रहो, मस्तियाँ करते रहो, नेचर को सेव करते रहो, ट्रीज़ लगाते रहो, एनवायरनमेंट क्लीन करते रहो। जय शंकर महाराज, पीस आउट।